Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज के इस video में मैं लेकर आई हूँ एकदम नए डिज़ाइन का फ्लावर। तो चलिए इसे बना लेते हैं। video पसंद आए तो Like कीजिएगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पे पैरोट कलर का ऊन लिया है। आप अपनी पसंद का कोई भी कलर ले सकते हो फ्रेंड्स। तो सबसे पहले हम एक नॉट बनाएंगे और नॉट बनाने के बाद यहाँ पे हम सिक्स चैन करेंगे। One two three four five six. तो यहाँ पे हमने सिक्स चैन बना लिया। सिक्स चैन बनाने के बाद फ्रेंड्स इसका हम एक रिंग तैयार करेंगे। तो फर्स्ट वाले चैन में क्रोशिया पास करके इस तरीके से स्लिप स्टिच लगा लेंगे और ये हमारा रिंग बन के तैयार हो गया। अब क्या करेंगे, ये जो एक्स्ट्रा धागा है इसको भी हम रिंग के साथ कर लेंगे और यहाँ पे हम एक चैन बनाएंगे। और चैन बनाने के बाद ये जो हमने रिंग तैयार करी है इस रिंग के ऊपर हम सोलह सिंगल क्रोशिया बना के कंप्लीट करेंगे, यानी कि सिक्सटीन सिंगल क्रोशिया। तो इस तरीके से हमें सिंगल क्रोशिया बनानी है फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे हमने फर्स्ट राउंड में सिक्सटीन सिंगल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर ली और जहाँ से हमने बनाना शुरू करा था वहीं पे हम इस तरीके से स्लिप स्टिच लगा लेंगे और ये राउंड हमारा फिनिश हो जाएगा। अब हम सेकेंड राउंड बनाना शुरू करेंगे। तो कुछ सेकेंड राउंड के लिए हम यहाँ पे फोर का चैन करेंगे। फोर चैन बनाने के बाद अगले वाले सिंगल क्रोशिया के ऊपर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर हम एक चैन बुनेंगे और फिर अगले वाले सिंगल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसी पैटर्न को रिपीट करते हुए ये राउंड को हम कंप्लीट करेंगे फ्रेंड्स। एक डबल क्रोशिया बनानी है, फिर एक चैन लेना है, फिर डबल क्रोशिया बनाना है, फिर चैन लेना है। तो देखिए ये हमने राउंड को कंप्लीट कर लिया। अब क्या करेंगे, ये जो हमने स्टार्टिंग में फोर का चैन किया था तो तीसरे वाले चैन के ऊपर हम स्लिप स्टिच लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमने स्लिप स्टिच लगा लिया। अब स्लिप स्टिच लगाने के बाद अगला राउंड बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे हमें क्या करना है फ्रेंड्स, जो हमने डबल क्रोशिया के बीच में एक एक चैन बनाया है तो हमने सारे चैन पे दो दो सिंगल क्रोशिया बनानी है। इस तरीके से जितने चैन्स हैं सारे चैन्स में हम दो दो सिंगल क्रोशिया बुन लेंगे और इस तरीके से बुनते हुए इस राउंड को हम कंप्लीट कर लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड हमने कंप्लीट कर लिया। अब क्या करेंगे, जहाँ से हमने बनाना शुरू करा था वहीं पे हम क्रोशिया पास करके स्लिप स्टिच लगा लेंगे और इस राउंड को यहीं पे लॉक कर लेंगे। अब हम अगला राउंड बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे हम फोर का चैन करेंगे, one two three four, four chain किया। अब क्या करेंगे, उसके आगे वाले सिंगल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चैन लेंगे, फिर उसके आगे वाले सिंगल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चैन लेंगे और इसी पैटर्न को रिपीट करते हुए इस राउंड को हम कंप्लीट कर लेंगे। बहुत ही आसान डिज़ाइन है फ्रेंड्स और बहुत ही झटपट बन जाता है। और video पसंद आए तो Like share ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड हमने कंप्लीट कर लिया और ये हम एक फ्लावर बना रहे हैं। तो हमने ये दो राउंड ये बनाना है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, तीसरे चैन के ऊपर स्लिप स्टिच लगाएंगे और धागे को यहीं पे कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये फ्लावर का हमारा बीच का भाग कंप्लीट हो गया। अब हम इसमें फ्लावर बनाएंगे साइड का। तो चलिए उसके लिए हम दूसरा कलर का ऊन इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे हम ऑरेंज कलर का ऊन ले रहे हैं और एक चैन के ऊपर हम इसे जोड़ लेंगे और यहाँ पे हम थ्री चैन बुनेंगे, वन टू और ये थ्री, थ्री चैन बुना। और फिर क्या करेंगे, इसी फंदे में फोर डबल क्रोशिया बना लेंगे, वन टू थ्री और ये फोर। तो यहाँ पे फ्रेंड्स एक फंदे के अंदर टोटल फाइव डबल क्रोशिया हो जाएगा। अब क्या करेंगे, फंदे में से क्रोशिया को निकालेंगे और यहाँ पे जो हमने तीन चैन बनाया था स्टार्टिंग में, तो तीसरे चैन के ऊपर क्रोशिया पास करेंगे और ये जो फंदा है इसको हम नीचे के तरफ से इस तरीके से इस तरफ खींच लेंगे, इस तरफ लाएंगे और यहाँ पे हम स्लिप स्टिच लगा लेंगे। और स्लिप स्टिच लगाने के बाद यहाँ पे हम टू का चैन करेंगे, वन टू, और टू चैन करने के बाद आगे वाले फंदे में भी सेम तरीके से हम फाइव डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव। तो हमने यहाँ पे फाइव डबल क्रोशिया बनाया। फिर क्रोशिया को फंदे में से निकाल लेंगे और जो पहला डबल क्रोशिया है उसके ऊपर वाले चैन में क्रोशिया पास करके और इस फंदे को इस तरीके से इस साइड खींच लेंगे और यहाँ ये हमारा स्लिप स्टिच हो गया। अब यहाँ पे हम टू का चैन करेंगे और टू चैन करने के बाद फिर आगे वाले फंदे में सेम पैटर्न से ये वाला पॉपकॉर्न स्टिच हम बनाएंगे। इसे हम पॉपकॉर्न स्टिच कहते हैं फ्रेंड्स। तो इस तरीके से ये हम फ्लावर का डिज़ाइन बनाएंगे। तो हमें फाइव फाइव डबल क्रोशिया बना लेना है हर फंदे में और इस तरीके से हमें स्लिप स्टिच लगाकर दो चैन बुन लेना है। तो हमें इस तरीके से स्लिप स्टिच लगाना है, फंदे में से क्रोशिया को निकालना है और फर्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर क्रोशिया पास करके नीचे के साइड से इस तरीके से ये खींच लेंगे। तो ये स्लिप स्टिच हो गया। अब यहाँ पे हम टू का चैन कर लेंगे, वन टू, और फिर अगले वाले फंदे में भी इसी तरीके से बनाएंगे और सेम पैटर्न अप्लाई करते हुए फ्रेंड्स इस राउंड को हम कंप्लीट कर लेंगे और ये हमारा बहुत ही प्यारा सा फ्लावर बन के तैयार हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने ये पूरा बना के कंप्लीट कर लिया है और ये लास्ट वाला बचा है, इसे भी हम बना लेते हैं। तो यहाँ पे सेम तरीके से फाइव डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये हमने फाइव डबल क्रोशिया बना लिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, स्लिप स्टिच लगा लेंगे और स्लिप स्टिच लगाने के बाद टू का चैन करेंगे, वन टू, और फिर अगले वाले पॉपकॉर्न स्टिच के ऊपर स्लिप स्टिच लगा लेंगे और धागे को यहीं पे अच्छी तरीके से गांठ लगा के कट कर लेंगे। तो ये हमने धागे को कट कर लिया। अब इसको अच्छी तरीके से पीछे के साइड अच्छे से इसमें हम फंसा लेंगे ताकि फिनिशिंग अच्छी आए और ये खुले नहीं। तो अच्छे से गांठ लगा के हमें इसमें अच्छी तरीके से फंसा लेना है। एक्स्ट्रा धागा हमारा ये इसमें अच्छे से फंसा लेंगे। अब इसे भी हम अच्छे तरीके से इसमें फंसा लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा पैटर्न बनके तैयार है और ये बहुत ही प्यारा सा हमारा फ्लावर बनके तैयार हो गया है फ्रेंड्स। अब चलिए इसमें आगे की डिज़ाइन बना लेते हैं। तो अब क्या करना है फ्रेंड्स, हमें ऑरेंज कलर का ही ऊन लेना है और इसमें एक नॉट लगा लेंगे और इसमें हम ये जो फर्स्ट राउंड बनाया है उसके ऊपर हमें इस तरीके से डिज़ाइन बनाना है। तो क्या करेंगे, इस फंदे को हम पीछे के साइड से आगे की तरफ लाएंगे और क्या करेंगे, इस लाइन के ऊपर जो ये हमने फर्स्ट राउंड बनाया है तो इसी के ऊपर हमें इस तरीके से स्लिप स्टिच लगाते हुए ये एक लाइन बना लेनी है। ये देखिए इस तरीके से धागे को पीछे से ऐसे आगे की तरफ ले आएंगे, फिर इस फंदे से बाहर निकालेंगे और इसी तरीके से बनाते हुए फ्रेंड्स ये पूरा राउंड को हम कंप्लीट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। ये हम इस तरीके से स्लिप स्टिच लगाते हुए ये डिज़ाइन तैयार करेंगे, जिससे ये फ्लावर हमारा बेहद खूबसूरत दिखेगा। तो इसी तरीके से हमने ये राउंड को कंप्लीट कर लिया है फ्रेंड्स। अब क्या करेंगे, फंदे को हम पीछे के साइड खींच लेंगे। यहाँ से हम धागे को, धागे के ऊपर से हम फंदे को पीछे के साइड खींच लेंगे। जहाँ से हमने बनाना शुरू किया था वहीं से हम खींच लेंगे। अब इधर हम धागे को कट करके अच्छे से गांठ लगा लेंगे और सेम तरीके से ये जो दूसरा राउंड है उसके ऊपर भी ये डिज़ाइन बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा दूसरा राउंड भी कंप्लीट हो चुका है और ये हमारा बहुत ही प्यारा सा फ्लावर बनके तैयार है फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही एक नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।